हेलो एवरीवन, तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो। आज की जो हमारी वीडियो है उसमें हम लोग सल्तनत कालीन विभाग देखने जा रहे हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं आपके सभी एग्जाम्स में, तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं अपने सल्तनत कालीन विभाग सारे। देखिए ये आपके जितना भी सल्तनत काल है, यानी कि आपका मुगल काल से पहले का जो काल है, जिसे हम गुलाम वंश से लेकर लोधी वंश तक पढ़ते हैं, तो उसमें के जो जो विभाग थे उनका क्या नाम रखा गया था ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। जैसे कि हम आते हैं पहले विभाग पे, तो देखिए लिखा हुआ है दीवान ए वजारत, ठीक है, दीवान ए वजारत, दीवान ए वजारत तो इससे समझ लीजिए वजीर के लिए होता था, तो ये वित्त विभाग, ठीक है, क्या होता था, ये वित्त विभाग के लिए होता था, ठीक। दीवान ए वजारत किसको कहा जाता था, वित्त विभाग को, जो सारा फाइनेंशियल लेखा जोखा रखते थे, ठीक है। अब उसके बाद देखिए दीवान अर्ज, दूसरा आता है दीवान अर्ज। दीवान अर्ज जो है वो सैन्य विभाग के लिए है, ठीक है, सेना से रिलेटेड है, सैन्य विभाग के लिए, ठीक, दीवान अर्ज। अब उसके बाद देख लीजिए तीसरे पे आते हैं दीवान मुस्तखराज, ठीक है, दीवान मुस्तखराज जो है वो किससे रिलेटेड है, वो राजस्व विभाग से है, ठीक है, राजस्व विभाग से रिलेटेड है। ये आपका कितना कहाँ से राजस्व आ रहा है सारा कुछ उससे रिलेटेड रहता था दीवान मुस्तखराज, ठीक। अब उसके बाद देखिए नेक्स्ट आया है, नेक्स्ट क्या कह रहा है, दीवान इंशा। ये सारे इंपॉर्टेंट है, आपको सब याद रखने होंगे, सबके सब इंपॉर्टेंट है, ठीक है। दीवान इंशा, दीवान इंशा जो है वो पत्राचार से रिलेटेड होता था, पत्राचार विभाग के लिए आता था, ठीक है, दीवान इंशा। उसके बाद देखिए दीवान रसालत, दीवान रसालत जो है वो किससे रिलेटेड होता था, वो विदेश विभाग से, यानी कि जितना भी विदेश से आने जाने वाले व्यापार या घूमने वाले लोगों सबका लेखा जोखा इन सारी चीज़ों का, तो वो कौन करता था, दीवाने रसालत के अंडर में होता था, ठीक। उसके बाद देखिए दान विभाग, ये तो बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, दान विभाग, राजस्व विभाग, वित्त विभाग, ये सब आपके बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो दान विभाग जो था सल्तनत काल पे वो दीवाने खैरात, खैरात वैसे भी दान से रिलेटेड होता है, ठीक है, तो दीवाने खैरात, खैरात जो है वो दान विभाग, ठीक है, दीवाने खैरात। उसके बाद देख लीजिए ये आपका बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, सुपर इम्पोर्टेंट है, ठीक है, दीवाने अमीर कोही, दीवाने अमीर कोही, अमीर कोही जो है वो कृषि से रिलेटेड याद रखिएगा, तो दीवाने अमीर कोही कृषि विभाग, ठीक है, दीवाने अमीर कोही कृषि विभाग। उसके बाद देख लीजिए, क्योंकि आपको पता है दास प्रथा तो थी, गुलाम वंश तो पूरा दासों से ही लगभग चला है, तो उनको क्या बोलते थे, दीवाने बंदगान, जो दासों का विभाग होता था जिसमें दासों का लेखा जोखा सब कुछ रहेगा, वो दीवाने बंदगान के तहत होता था, ठीक है, दीवाने बंदगान।
ठीक है, दीवान बंदगान, दासों का विभाग। उसके बाद देख लेते हैं और देख लीजिए लिखा हुआ दीवान इश्तिहाक, ठीक है, दीवान इश्तिहाक पेंशन विभाग से रिलेटेड है। जो आपके शाही अधिकारी वगैरह उनकी जो भी पेंशन आती थी या जो भी लोग थे जिनको पेंशन मिलती थी उनका सारा लेखा जोखा दीवान इश्तिहाक के अंडर में रहता था, ठीक है, दीवान इश्तिहाक। ये तो अभी हम विभाग देख रहे हैं, फिर वो जो अधिकारी रहते थे उनको क्या क्या बोलते थे इनको भी हम लोग एक नेक्स्ट वीडियो में देख लेंगे, ठीक है। दीवान इश्तिहाक जो है वो आपका पेंशन विभाग हो गया। उसके बाद देख लीजिए दीवान वकूफ़, दीवान वकूफ़ जो है वो व्यय विभाग, जो व्यय का लेखा जोखा जिसमें रखा जाएगा वो क्या होगा, दीवान वकूफ़, ठीक। तो I think आपको ये सारे क्लियर हो गए। एक बार हम लोग जो है फिर से देख लेते हैं इसको, देख लीजिए। पहला क्या था, दीवान वजारत। दीवान वजारत जो है वो वित्त विभाग से रिलेटेड था, ठीक है, फाइनेंस मिनिस्ट्री जिसको बोलेंगे हम, दीवान वजारत वित्त विभाग। फिर उसके बाद देखिए दीवान अर्ज, दीवान अर्ज जो है वो सैन्य विभाग, सेना का लेखा जोखा, सेना का सब कुछ ध्यान वगैरह रखना, हर एक चीज़ जो है वो दीवान अर्ज से, ठीक है। फिर दीवान मुस्तखराज, दीवान मुस्तखराज जो है वो राजस्व विभाग से रिलेटेड है, ठीक है, रेवेन्यू, तो कहाँ से क्या, रेवेन्यू डिपार्टमेंट जो था वो दीवान मुस्तखराज बोला जाता था, ठीक है। फिर दीवान इंशा, पत्राचार विभाग, ठीक, पत्राचार विभाग जो था वो दीवान इंशा के अंतर्गत आता था। दीवान रसालत के अंडर में क्या आता था, विदेश विभाग आता था, ठीक है, दीवान रसालत के अंडर में विदेश विभाग आता था। दीवान खैरात दान विभाग को बोला जाता था। दीवान अमीर को ही कृषि विभाग को बोला जाता था। दीवान बंदकान दासों के विभाग को बोला जाता था। और दीवान इश्तिहाक पेंशन विभाग को बोला जाता था। और दीवान वकूफ़ बोला जाता था व्यय विभाग को। तो I think आप लोगों ने सारे ये देख लिए और आपको याद भी हो गए होंगे। इसको एक दो बार अगर आप और देख लोगे अच्छे से या नोट कर लीजिएगा ताकि आपको ये जो चीज़ें हैं ये अच्छे से तैयार हो जाएं। ये आपके बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। देखिए आपके विभाग और इस टाइम के अधिकारी को क्या बोलते थे, क्या बोला जाता था, ठीक है, तो वो सब बहुत ज़्यादा आपका पूछा जाता है एग्जाम्स में। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना और शेयर करना, ठीक है। और वीडियो नेक्स्ट आपको कौन सा चाहिए आप मुझे ये भी कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि नेक्स्ट वीडियो आप लोग कौन सी चाहते हैं। तो चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए Siksha Diksha के साथ।